Rajkumar Rao upcoming movie Stree 2 के बाद एक्शन में राजकुमार हाथ में उठाए बंदूक, फैंस को बर्थडे पर देंगे खास तोहफा। राजकुमार राव अब एक्शन अवतार में दिखेंगे। ऐसा हम नहीं बल्कि उनके अपकमिंग प्रोजेक्ट का पोस्टर कह रहा है। राजकुमार अपने बर्थडे पर फैंस को एक खास तोहफा देने जा रहे हैं। बॉलीवुड के दमदार एक्टर राजकुमार राव ने अपनी साल 2018 में आई फिल्म स्त्री से फैंस को दीवाना बना दिया था। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। वहीं छह साल बाद हाल ही रिलीज हुई स्त्री के सीक्वल स्त्री 2 ने तो बॉक्स ऑफिस पर तबाही मचा दी। stree 2 सिनेमाघरों में ताबड़तोड़ प्रदर्शन करते हुए ब्लॉकबस्टर साबित हो चुकी है। इन दिनों राजकुमार राव इस फिल्म की सक्सेस को एंजॉय कर रहे हैं। इसी बीच अब एक्टर ने अपने सोशल मीडिया पर एक बड़ा ऐलान कर दिया है। एक्टर ने इंस्टाग्राम पर एक पोस्ट के जरिए अपनी नई फिल्म की जानकारी दी है। राजकुमार ने शेयर किया अपकमिंग फिल्म का पोस्टर। राजकुमार राव ने हाल ही में अपने इंस्टाग्राम हैंडल से एक पोस्टर शेयर किया है जो कि उनकी नई फिल्म का है। stree 2 के जरिए दर्शकों को comedy का डोज देने वाले राजकुमार अब एक्शन अवतार में नजर आएंगे। उन्होंने अपनी नई फिल्म का जो पोस्टर शेयर किया है उसमें वे गाड़ी के ऊपर खड़े हुए हैं और उनके हाथ में बंदूक नजर आ रही है। बर्थडे पर फैंस को तोहफा देंगे राजकुमार राव। राजकुमार पोस्टर में सफेद पेंट शर्ट में नजर आ रहे हैं। पोस्टर पर लिखा हुआ है कि पैदा नहीं हुए तो क्या, बन तो सकते हैं। वहीं राजकुमार ने पोस्ट के कैप्शन में लिखा है कि बनेंगे क्या, बताएंगे कल। कल बड़ा ऐलान, स्टे ट्यून्ड। गौरतलब है कि 31 अगस्त को राजकुमार का बर्थडे है। वे कल 40 साल के होने जा रहे हैं। एक्टर बर्थडे पर अपने फैंस को नई फिल्म का टाइटल रिवील करके खास तोहफा देने वाले हैं। फैंस अब ये जानने के लिए एक्साइटेड है कि आखिर राजकुमार अब किस प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं। माना जा रहा है कि इस प्रोजेक्ट की बागडोर डायरेक्टर पुलित संभालेंगे। राजकुमार ने पोस्ट में उन्हें भी टैग किया है। राजकुमार की नई फिल्म के पोस्टर को देखने के बाद नेटिजन्स भी जमकर रिएक्ट कर रहे हैं। एक यूजर ने लिखा है कि रुकिए, राजकुमार राव एक्शन में है। एक ने लिखा कि भैया बरेली की बर्फी का सीन याद दिला दिया आपने तो। एक अन्य यूजर ने लिखा कि Rajkumar sir is fire. Actress Bhumi Pednekar ने कमेंट किया कि मैसिव।